गांव को विकसित करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, तमाम योजनाओं को चलाती है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अगर बात की जाए तो उनको उनका कहना है कि गांव को सुविधा संपन्न बनाते हुए उन्हें स्मार्ट विलेज का रूप देना होगा। लेकिन चौबेपुर ब्लॉक में, कानपुर के चौबेपुर ब्लॉक में बरुआ खुर्द एक गाँव है, चर्चा में बना हुआ है। चर्चा में इसलिए क्योंकि विकास की उल्टी गंगा यहाँ पर दिख रही है। कैसे उल्टी गंगा है, एक कंप्लेनेंट है, उनसे बात कर लेते हैं। क्या नाम है आपका?
शरद त्रिवेदी।
शरद जी, ये बताइए कि बरुआ खुर्द गांव में ये जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है ये चर्चा में है, क्यों?
चर्चा में इसलिए साहब कि यहाँ पर जो ये यहाँ पर शमशान घाट बना रहे हैं।
क्या बन रहा है? अच्छा,
और पहले गांव वालों को ये बताया गया था कि यहाँ पर घाट बन रहा है जो कि सुंदरीकरण घाट के लिए था, और सभी लोग उसके लिए बड़े खुश थे कि यहाँ सुंदरीकरण घाट बनेगा। लेकिन जब इसका निर्माण शुरू हुआ तो मालूम चला कि ये यहाँ पे शमशान घाट बनाया जा रहा है और ये पास शासन द्वारा पहले से ही हो चुका है।
इससे ऐतराज़ क्या हुआ है आप लोगों को?
ऐतराज इसलिए हुआ कि गांव की आबादी पाँच सौ, चार साढ़े चार सौ से पाँच सौ की आबादी है और यहाँ पर पुराना आश्रम और शीतलेश्वर महाराज जी का मंदिर और ज्ञानाश्रम जी महाराज जी का आश्रम और पीछे हमारे हनुमान जी का आश्रम, ये यहाँ पर करपात्री जी महाराज और ये टाइम टाइम पर भागवत और भी कई अनुष्ठानिक प्रोग्राम होते रहते हैं। और यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई शमशान घाट ना पहले कभी था और ना कभी इतनी हमको ज़रूरत है। यहाँ पर एक बहुत बड़ा घाट बना हुआ बंदी माता घाट, और उस पर काफ़ी सरकार ने उसमें लागत लगा के और उसका जीर्णोद्धार भी किया है।
कितनी दूर है यहाँ से?
मुश्किल से यहाँ से 900 गंगा जी की दूरी, घाट से घाट 900 मीटर की दूरी होगी।
गंगा के तट पे तो ये भी है।
जी 900 मीटर की दूरी पर। और एक इसी आश्रम के ठीक पश्चिम साइड में बना हुआ घाट है जो कि दूसरी ग्राम पंचायत में पहले रुद्रपुर में लगता है और उसको पुराना घाट है जो कि हमारे से कोई लेना देना नहीं और हमारे गांव की आबादी भी इतनी नहीं है कि हमको एक घाट की जरूरत हो। यहाँ पे सुंदरीकरण की घाट के लिए आवश्यकता थी।
तो इसकी ज़रूरत होगी तभी तो जो जिम्मेदार अधिकारी हैं, जो ग्राम प्रधान हैं, उन्होंने कहा होगा।
सर ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ बताया गया घाट बनेगा, यहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति पहले से ही एक चिल्ला रहा है कि यहाँ घाट बनेगा, सुंदरीकरण घाट बनेगा। शमशान घाट की तो किसी ने कोई बात ही नहीं करी है। और जब ये बनना शुरू हुआ तो इसका विरोध शुरू हो गया।
आपने विरोध किया इसका?
हाँ, सबसे पहले मैंने विरोध किया। जब मैंने पूछा, हाँ, जब मैंने इसकी
तो इकलौते होंगे आप विरोध कर रहे होंगे, अपने आपस की कोई लड़ाई झगड़ा होगा आपके ग्राम प्रधान
नहीं नहीं, किसी से किसी से मेरा आज तक किसी से कोई भी किसी तरीके का कोई भी झगड़ा नहीं, कोई बात विवाद नहीं। मैंने जब पूछा यहाँ पर ठेकेदार जो था उससे पूछा क्या बन रहा, बोला कहना कि यहाँ पर एक शमशान घाट बन रहा। मैं व्यक्तिगत रूप से गया, प्रधान जी से मिला जाके, राम सेवक सैनी, वो बदतमीज आदमी, अनपढ़ गंवार और आपराधिक प्रवृत्ति का व्यक्ति है, और उसने बदतमीजी से बात करते हुए, मैं राम सेवक सैनी, ग्राम प्रधान राजा रामपुर, उसके बाद जब मैंने उससे पूछा कि मेरी जानकारी में ही नहीं, कोई समुचित जवाब नहीं देता है और उल्टे सीधी तरीके से गुमराह करता रहा।
से? किन से आप मिले? प्रधान से मिले और किन किन से मिले आप?
फिर उसके बाद मैंने जब ये इसका पूरा छानबीन करी तो मुझको मालूम चला कि ये स्वच्छ गंगा मिशन के तहत ये बनाया गया है। और मैंने जब उन अधिकारी,
हाँ, तो सरकार की योजना थी ना, सरकार की योजना के तहत बनाया गया ना, तो इसमें आपत्ति क्यों आपको?
जी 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 सरकार आपत्ति इसलिए कि कोई ज़रूरत ही नहीं है साहब। यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे हैं, 400-500 की आबादी का गांव है, यहाँ पर कौन आएगा? यहाँ भागवत हो रही है मुख्य आश्रम के ठीक सामने, और लेखपाल भी यहाँ पर रिपोर्ट नहीं लगाता। तीन हरे नीम के पेड़ सौ वर्ष पुराने वो काटे गए और इसको पूरी तरीके से
जो रिपोर्ट जो थी उसमें आपका भी तो नाम था कि आप संतुष्ट हुए इसमें।
जी न मैं वो
क्या रिपोर्ट थी, क्या मामला था,
लेखपाल जी ने ये लिखा, मौके पर शरद त्रिवेदी जी से मेरी मुलाकात हुई और मैंने उनको संतुष्ट किया। मैं मुझको मिला ही नहीं लेखपाल, पूरी फर्जी रिपोर्ट लगाई है उसने, मेरे को वो जानता भी नहीं है, मैं उसको नहीं जानता हूं, और उसने पूरा मुख्यमंत्री जी का रिपोर्ट लगा दी कि मैंने उनको संतुष्ट किया, और मैं उसके फीडबैक पे जाता हूं तो वो ऑप्शन बंद आता है।
क्या संतुष्टि की उन्होंने? अपने अब अब क्या चाहते हैं आप?
ये इसको डिमोलाइजेशन किया जाए, इसका हमको जरूरत नहीं है। जो अधिकारियों ने जिसमें इसे घूसखोरी का काम काम पूरा साफ दिख रहा है, जिन्होंने पैसा खाया है उनसे पैसे की रिकवरी करी जाए और यहाँ पे सुंदरीकरण घाट बनाया जाए।
आपकी आपकी सुविधा के लिए काम किया गया, आप कह रहे हैं घूसखोरी हुई है।
बिल्कुल साहब, ये आपको लग रहा है क्या पच्चीस लाख का कंस्ट्रक्शन है ये? पेड़ नीम के हरे पेड़ काटे गए, उसके वन विभाग ने भी कोई ग्राम प्रधान के ऊपर एक्शन नहीं लिया, पूरे शासन को कोई समुचित रिपोर्ट नहीं दी जा रही है। आप ही बताइए, पाँच सौ की आबादी पे ये पच्चीस लाख रुपए के शमशान घाट बनाने का औचित्य क्या है? और इतनी दूर।
तो औचित्य पे औचित्य पर सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि गांव की जो आबादी है, बरुआ खुर्द गांव की जो आबादी है वो महज साढ़े चार सौ से पाँच सौ है। पच्चीस लाख का ये कंस्ट्रक्शन कर दिया गया। बताया गया था कि घाट बनाया जाएगा, गंगा का किनारा है, सौंदर्यीकरण किया जाएगा। नौ सौ मीटर की दूरी पर यहाँ से दूसरा घाट है, बड़ा घाट है, सरकार ने उसका भी निर्माण कराया। अब इस पूरे निर्माण कार्य पर सवालिया निशान उठ रहे हैं। शिकायतकर्ता हमारे साथ हैं, गांव के लोग भी इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन आरोप ये भी है कि डीपीआरओ और ग्राम प्रधान ने मिलकर के इस कंस्ट्रक्शन को यहाँ पर बनवा दिया जिसकी कोई भी ज़रूरत नहीं थी। विकास की गंगा बहाने के लिए सरकार कहती है, मुख्यमंत्री कहते हैं, प्रधानमंत्री कहते हैं, लेकिन विकास की उल्टी गंगा, जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है उस चीज़ को बना करके यहाँ पर खड़ा कर दिया गया है, पैसा सरकार का बहा दिया गया। गांव वाले विरोध कर रहे हैं, तमाम जगहों पर जाकर विरोध के स्वरूप शिकायत की गई, लेकिन शिकायत सुनने वाला फिलहाल कोई नहीं दिखता। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।